बंधुओं, आज हम छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर नगर में खड़े हुए हैं और रायपुर नगर के भव्य जिनालय भगवान धर्मनाथ भगवान का ये भव्य जिनालय जो कि अभी नवनिर्मित हुआ है और आगामी 9 तारीख को भगवान की उस प्रतिमा की प्रतिष्ठा हो जाएगी और वो जगत पूजनीय हो जाएगी। पीयूष सागर जी महाराज साहब का आगमन रायपुर शहर में हो चुका है और कल पीयूष सागर जी महाराज साहब यहाँ धर्म नगरी धर्मनाथ भगवान के इस दरबार में आकर पहुंचेंगे और उनके मंगल हस्त कमल से यह पूरा कार्यक्रम सानंद संपन्न होगा। यह जो मंदिर बना हुआ है इसके बारे में एक इतिहास है कि यह मंदिर शहर के बाहर रायपुर छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा एयरपोर्ट के सामने जैनम भवन के अंदर बना हुआ है और इसकी एक खासियत है कि पूरा वैद्य परिवार श्री जय कुमार जी ने अपनी चंचला लक्ष्मी का उपयोग करके आज इस भगवान के जिनालय को मूर्त रूप देने में पूरे अपना तन मन धन न्यौछावर किया है। आज हम आपको पूरे 170 देशों के जैन समाज के लोगों को बतलाना चाहते हैं कि आपको अपने जीवन में सुख शांति प्राप्त करना हो और आपको अपने जीवन में समृद्धि लाना हो तो एक बार जरूर भगवान धर्मनाथ के दर्शन करने रायपुर छत्तीसगढ़ की राजधानी जरूर पहुंचना। आइए हम इस वैद्य परिवार के प्रमुख व्यक्तित्व जो कि छत्तीसगढ़ की इस जैन समाज के अनेक संस्थाओं के पदाधिकारी हैं, इतने सरल व्यवहार के धनी हैं कि हमेशा इनके चेहरे पे मुस्कान बिखरती रहती है। ऐसे जय कुमार जी वैद्य से हम आपको साक्षात्कार कराते हैं। जय कुमार जी, आपको ये मंदिर बनाने की प्रेरणा कैसे हुई, कैसे आपके मन में भावना आई? तो ये पूरे भारतवर्ष ही नहीं 170 देशों को आप बतलाने का कष्ट करें कि कैसे आपका ये पुण्य कर्म इतना तेज हुआ और आपकी भावना आई, सबको बतलाने का कष्ट करें श्री जय कुमार जी।
जय जिनेंद्र। आप सबको सादर प्रणाम। बंधुओं, जैसे एक सामान्य व्यक्ति होता है वैसे ही एक सामान्य जीवन के साथ में हमारा भी समाज के अंदर जन्म, शिक्षा और व्यवहारिक जगत में कार्य करने का अवसर मिला। बचपन से माता-पिता के तरफ से धार्मिक संस्कार प्राप्त हुए और सामाजिक सा, सामाजिक कार्य, धार्मिक कार्य में 16 साल की उम्र से मुझे रुचि थी और धार्मिक आयोजनों में, धार्मिक आस्था के साधु साध्वी भगवंतों के कार्यों में और स्वाध्याय करने और करवाने में, साथ ही युवक युवतियों के मध्य में शिविरों के माध्यम से भगवान महावीर की वाणी का अध्यात्म योग जो था उनका प्रचार प्रसार करने के लिए मैं क्लासेस चलाता था, जिसमें करीब करीब शिविर में गर्मी की छुट्टियों में भी करीब करीब हर साल शिविर लगाना और स्वाध्यायी बनकर के सेवा देना, ऐसे बीस एक हजार युवक युवतियों के को परमात्मा का संदेश पहुंचाने का मुझे अवसर प्राप्त हुआ। साथ ही इन सब कार्यों के मध्य में संपूर्ण भारत के तीर्थों में, मंदिरों के दर्शन में बिना किसी पंथ वर्ग के भेदभाव के मुझे जाने का, रुचि जगाने का अवसर भी प्राप्त हुआ। बंधुओं, इसी दरमियान परमात्मा के कल सन पचहत्तर छिहत्तर के समय की बात है कि जब भाटापारा में मेरे लग्न के बाद करीब चार साल के बाद में पहली दफे पत्नी, चार पाँच साल के बाद पत्नी और बच्चों के साथ पहली दफे हनीमून में जाने के लिए उनके जात जड़ूला माता के दर्शन करने और व्यवहार के नाते राजस्थान जाने का अवसर प्राप्त हुआ। और उस दरमियान कठिनाई की स्थितियां थी, सामान्य स्थिति थी। बत्तीस सौ रुपये यहाँ से लेके जाना मुझे पड़ा और वहाँ लोदरवा पार्श्वनाथ जैसलमेर के पास में प्राचीन जिनालय है, वहाँ पर परमात्मा के दर्शन करते हुए मन में भाव हुआ कि ये बाहर में जिस व्यक्ति ने भी जिनालय बनाया भक्ति भाव से, तो ऐसा कभी जीवन में मेरे पास सामर्थ्य तो नहीं है, परंतु जब भी कोई अगर अवसर थोड़ा भी मिलेगा तो मैं ऐसा जिनालय बनाने का संकल्प करने की भाव बने। और उसी दरमियान बत्तीस सौ में चार सौ रुपये तो खर्च हो गए थे, पर वहाँ पुजारी के पास जाके मैंने पूछा कि भाई मेरे यहाँ दर्शन करते हुए भाव आए हैं कि मुझे कुछ थोड़ा यहाँ लाभ मिल सकेगा क्या, तो यहाँ परमात्मा के लिए एक मिति मुझे लिखाने का है। उन्होंने बताया कि भाई कौन सी मिति लेना, तो पोष बदी दसवीं की एक मिति मुझे लिखाने का भाव आया। उसका नकरा पूछने पर उन्होंने बताया कि इक्कीस सौ रुपये की ये मिति है। ये टटोला मैंने सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ रुपये थे। वापस राजस्थान से दिल्ली घूमते हुए रायपुर भी आना था, आने जाने की टिकट पहले से ली हुई थी, तो उसमें से इक्कीस सौ रुपये हमने वहाँ दिया और वापस रूट के हिसाब से जो जाना आना था वो करके वापस सामान्यतः हम परमात्मा का स्मरण करते हुए और मन में बड़ा बड़ी प्रसन्नता थी। जीरावाला पार्श्वनाथ की प्रतिष्ठा देखने के पश्चात मन में ये भाव आए कि भाई जीरावाला पार्श्वनाथ में जो जग जयवंत जीरावाला पार्श्वनाथ की प्रतिष्ठा हुई और उसमें जो भाव उल्लास के साथ में प्रतिष्ठा महोत्सव हुआ, ऐसा मैं भी कभी ऐसा कर सकूंगा, जिनालय बनाऊं, मैं भी ऐसा प्रतिष्ठा महोत्सव रचाऊं। शक्ति तो नहीं थी, परंतु परमात्मा का अतिशय का प्रभाव है कि एक सामान्य व्यक्ति श्रद्धा यदि रखता है तो परमात्मा उनके पीछे परछाई बनकर खड़े होते हैं। और ये, ये तो परमात्मा की कृपा है कि इतने सब समृद्ध लोगों के बीच में एक सामान्य कॉमन मैन को परमात्मा हाथ पकड़ के अवसर देते हैं और उनके द्वारा जिनालय का निर्माण, प्रतिष्ठा महोत्सव, गजरथ महोत्सव, कल्याणक महोत्सव और ये सारे कार्य कराते हुए सकल संघ को नवकारसी फले चुंदरी कराने का लाभ, साथ ही साथ तीन तीन दीक्षा कराने का भाव था मेरे कि भाई हमारे अवसर में हम किसी को मैं दीक्षा ले नहीं पाया हूँ तो भी दीक्षार्थी का दीक्षा तो करवाने का लाभ मुझे मिले। और कभी ऐसा आवे तो मुझे एक पहले एक दीक्षा का लाभ मिला, फिर दो का मिला, फिर तीन का मिला। इस प्रकार मेरे को इस महोत्सव में तीन तीन दीक्षा मुमुक्षु बहनों की करवाने का लाभ हमारे परिवार को मिल रहा है। सबके लिए कल्याणकारी बने, इसीलिए हमने सबको सामान्य व्यक्तियों को ही ज़्यादा से ज़्यादा महत्व दिया है।
बहुत बहुत धन्यवाद जय कुमार जी, आपको एक आज ऐसे व्यक्तित्व का साक्षात्कार लेने का अवसर प्राप्त हुआ कि जिन्होंने इतना बड़ा भव्य जिनालय बना करके और भव्य जिनालय बनाने के बाद बृहत रूप से उसका पंचकल्याणक प्रतिष्ठा महोत्सव करा के, गजरथ महोत्सव करा करके और दीक्षाएं करा करके जो पुण्य अर्जित किया है। इन्होंने जो मंदिर बनाया है उसमें अपने परिवार के जितने भी रिश्तेदार हैं सारे रिश्तेदारों को प्रमुख पत्र पात्र बना करके और इस पूरे पंचकल्याणक प्रतिष्ठा महोत्सव में उन्हें भाग लेने का सौभाग्य प्रा-, अर्जन कराया है। ऐसे जय कुमार जी को मैं श्रद्धा से नमन करता हूं। ये हमारे बीच में इस प्रतिष्ठा महोत्सव में शामिल होने के लिए श्री भीकम चंद जी मालू महासमुंद से आज हमारे बीच पधारे हैं। आइए उनसे भी इस मन-, धर्मनाथ भगवान के मंदिर के बारे में विचार सुनते हैं। श्री धर्मचंद जी मालू महासमुंद।
जस नाम तस गुण। जय कुमार वैद को मैं पिछले पचास साल से जान रहा हूँ, जबकि हम साथ में शिविरों में, पाठशालाओं में और समाज के कार्यों में आते जाते थे। तो जब ये पता लगा कि भाई जय कुमार वैद जो महासमुंद में आए, उन्होंने निमंत्रण दिया संघ को, तो बड़ा ऐसा लगा अहोभाग्य।
के बीच में श्रीमती चंचल पारख जी राजनांदगांव से पधारी हैं, जो कि जय कुमार जी की बहन हैं, और वे अपने विचार पारस चैनल के माध्यम से पूरे विश्व को बताना चाहते हैं।
जय जिनेन्द्र। मेरे भैया का बहुत बड़ा सपना था कि ये मंदिर बहुत अच्छा बने, बहुत सुंदर बने, और यह उनका आज का सपना नहीं था, बहुत पहले का था। और ये शिक्षा और ये संस्कार उन्होंने बचपन से अपने माता से पाल देखा है और सुना है, पर परिस्थिति बस उस समय नहीं कर सके। पर आज उन्होंने जितना सोचा उससे कहीं ज़्यादा तन मन धन सबसे बहुत ही अच्छा उन्होंने बनाया है। इसके लिए मैं उसे धन्यवाद देना चाहती हूँ।
हमारे बीच में अशोक कुमार जी, जो कि जय कुमार जी के साड़ू भाई हैं और मतलब धर्म के क्षेत्र में काफ़ी अग्रणी स्थान रखते हैं, रायपुर में ही निवास करते हैं। आइए उनसे भी हम जानते हैं उनके बारे में, जय कुमार जी के बारे में और इस मंदिर के बारे में। श्री अशोक कुमार जी।
मैं बहुत आभारी हूँ जैन मानस समिति का, जिन्होंने इतना इस परिसर में इतना सुंदर मंदिर अपने द्रव्य द्रव्य से बनाया है और इतनी मेहनत की है, यानी रात और दिन एक करके सारे काम छोड़कर इन्होंने जो इस मंदिर के लिए अपना समय दिया है वो कोई दे नहीं सकता और कभी कल्पना भी नहीं कर सकते। मैं संभवनाथ युवा मंच के मंच की ओर से पूरी बधाई देता हूं जय कुमार जी को कि इतना भव्य मंदिर इन्होंने जो निर्माण किया है, उसमें उनके बेटे भरत, पंकज और उनकी धर्म पत्नियां, इतना सहयोग है उनका और उनके पोते और पोतियों का और उनकी मम्मी का, इसका मैं तारीफ करने के लायक मेरे पास कोई शब्द नहीं है।
जय कुमार जी की साली साहिबा सुशीला ओस्तवाल, जो कि भाटापारा से यहाँ पे रायपुर अपना ससुराल बना और रायपुर आई हैं, आज वो इस मंदिर की प्रतिष्ठा में शामिल हुई हैं। आइए हम उनसे जानते हैं कि इस मंदिर के बारे में और जय कुमार जी के बारे में पूरे विश्व को बताने का कष्ट करें। सुशीला जी।
बस मुझे यही खुशी है कि जिस दिन से भूमि पूजन हुआ उस दिन से बहुत इच्छा थी कि मेरे जीजा इतना अच्छा भव्य मंदिर बना रहे हैं, उनके लिए बहुत बहुत साधुवाद।
अभी आपको जय कुमार जी से रूबरू कराए थे, अब आज अभी जय कुमार जी सपत्नी क्या खड़े हुए हैं और उनकी अर्धाग्नि धर्मपत्नी, जो कि इनको जैसा जय कुमार जी ने बतलाया कि हर पल मुझे इस मंदिर बनाने के लिए प्रेरित करती रहती थी और मेरे हर सुख दुख में साथ दी हैं, ऐसी शकुंतला जी आज जो कि हमारे भाटापारा की निवासी हैं और उनसे हम साक्षात्कार ले रहे हैं और वो उस मंदिर के बारे में कुछ अपशब्द अपनी भावनाओं को पारस चैनल के माध्यम से पूरे विश्व के सामने रखेंगी। श्रीमती शकुंतला जी, धर्मपत्नी जय कुमार जी वैद, रायपुर।
जय जिनेन्द्र। सबको बहुत सुंदर मंदिर बन गया है, अब उसकी प्रतिष्ठा होने वाली है, गुरु महाराज लोग पधारने वाले हैं। आप सबको धन्यवाद। जय जिनेन्द्र। आप लोग सब हमारे मंदिर के लिए पधा-, पधारिए और दर्शन करिए। जय जिनेन्द्र।
श्री तेज प्रकाश जी ओस्तवाल उपस्थित हैं, आइए उनसे भी जानते हैं इस मंदिर के बारे में, वो दो शब्द कहें जरूर।
आज ये जो धर्मनाथ स्वामी का मंदिर एक ऐसा भव्य स्वरूप यहाँ हुआ है, हमारे जीजा जी और हमारी बहन की दोनों की प्रेरणा यहाँ के भव्य मंदिर के विशाल जनमानस की एक भावना को इन्होंने मूर्त रूप दिया है। ये आज विशाल मंदिर तो है, लेकिन मेरी ऐसी कल्पना है कि कल ये एक तीर्थ का रूप लेगी, क्योंकि ऐसा सुंदर भव्य और स्थान ऐसी जगह है कि वो यहाँ तीर्थ ही लगता है। मैं सभी को आज इस प्रांगण में, ये धर्मनाथ मंदिर प्रांगण में सभी को आमंत्रित करता हूँ कि 9 दिसंबर की जो प्रतिष्ठा दिवस है उसमें आप सभी सम्मिलित हों और प्रभु के दर्शन का लाभ लेवें और हमें आपका आशीर्वाद प्राप्त हो। जय जिनेन्द्र।
आइए हम इस धर्मनाथ भगवान के विशाल मंदिर के प्रांगण में खड़े हैं और आने वाले मात्र चार दिन के अंदर यह मंदिर की प्रतिमा पूजनीय हो जाएगी और लाखों लाखों लोग दर्शन करके अपने जीवन का कल्याण करेंगे। आज हमारे बीच में जय कुमार जी के सुपुत्र भरत जी आज यहाँ पर उपस्थित हैं। आज आपको कैसा लग रहा है और कैसी आपके भाव हो रहे हैं, कितनी खुशी हो रही है, पारस चैनल के माध्यम से पूरे विश्व को बताने का कष्ट करें। श्री भरत जी जैन।
पहले तो आप सबको सादर प्रणाम, आपको सादर प्रणाम। परमात्मा का मंदिर बनना है और भगवान गादी नशीन हो जाएं। दो साल से हमारी ये इच्छा है, कार्य निरंतर चल रहा है। मन में बहुत बहुत उत्साह है कि प्रभु जैसे ही विराजमान होवें और हमारा सपना पूरा हो। ये मंदिर मेरे लिए नहीं, मेरे परिवार के लिए नहीं, पूरे रायपुर, पूरे भारतवर्ष के लिए एक अनोखा मंदिर रहेगा। यहाँ का कार्य, भगवान की प्रतिमा एयरपोर्ट के सामने जो भी आने जाने वाले हैं सबको भगवान का दर्शन का लाभ मिलेगा, पूजा का लाभ मिलेगा।
टीना वैद भी उपस्थित हैं और उनके मन में, उनके चेहरे में इतनी खुशी, उमंग, उत्साह दिख रहा है कि हम उसकी कल्पना भी नहीं कर सकते कि आज तीन लोक के नाथ की वो भव्य विशाल प्रतिमा और भव्य मंदिर जो कि छत्तीसगढ़ का पहला तीर्थ स्थान बनने जा रहा है, अक्षयकारी मूर्ति जहां विराजमान होने जा रही है, उसकी परिकल्पना जो उनके पापा ने की थी आज वो पूर्ण रूप होने जा रही है। आपको कैसा लग रहा है, पारस चैनल के माध्यम से पूरे विश्व को बतलाएं।
जय जिनेंद्र। बस इतना ही कहूँगी कि परिवार का एक बहुत बड़ा सपना है जो आज संपूर्ण तरह से सफल होता दिख रहा है और चार दिन में ही पूरा भी हो जाएगा, सफल भी हो जाएगा। बस इच्छा यही है कि भगवान हम पर ऐसे ही कृपा दृष्टि बनाते रहे और हम भी ऐसे ही धर्म में जुड़ते रहे।
कमल कुमार जी वैद जो कि टाटा नगर से उपस्थित हैं, वे भी अपने विचार पारस चैनल के माध्यम से रखेंगे।
जय जिनेन्द्र। ये मेरा बहुत सौभाग्य है कि मैंने ऐसे धर्मनिष्ठ परिवार में जन्म लिया जहां मेरे सभी चाचा लोग अत्यंत ही धार्मिक स्वभाव के होने की वजह से शुरू से ही धर घर में सभी के मध्य अत्यंत धार्मिक संस्कार रहे। ये अत्यंत मेरे लिए बहुत गौरव का विषय है कि आज रायपुर महानगरी में इस प्रकार का सुंदर नयनाभिराम जिन प्रसाद का निर्माण मेरे चाचा श्री जय कुमार जी वैद्य के द्वारा किया गया। अत्यंत मनमोहक मंदिर, बाहर से देखते ही जिसकी छटा इतनी निराली हो कि आंखें अपने आप को बंद करना, पलक झपकने भूल छूट जाएं, इतना सुंदर भव्य विशाल और श्वेत मार्बल से निर्मित यह मंदिर। जैसे ही हम अंदर घुसते हैं, अरिहंत परमात्मा धर्मनाथ प्रभु की इतनी सुंदर प्रतिमा जिसको देखने के बाद मन हर्षित और आनंदित हो जाए और ऐसा लगे कि बस अब यहाँ ही रहें हम, यहाँ से आगे न बढ़ें, ऐसी सुंदर प्रतिमा यहाँ विराजमान।
नाथ जी के जयकारों से रायपुर गूंजे रे, रायपुर चालो रे।
नाथ जी के जयकारों से रायपुर झूमे रे,
ओ धर्मनाथ जी के जयकारों से रायपुर गूंजे रे, रायपुर चालो रे।
चालो रे चालो रे रायपुर चालो रे,
रायपुर चालो रे चालो रे रायपुर चालो रे। धर्मनाथ जी के जयकारों से रायपुर गूंजे रे,
रायपुर चालो रे।